Hi everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? आप सभी का welcome है Indian mom Anu fitness and lifestyle में। आज मैं जो वीडियो लेकर आई हूँ ये मोस्ट अवेटेड है, जिसका आप सबको बहुत ही बेसब्री से इंतज़ार था। वो है सेवन डेज़ का डाइट प्लान। जी हाँ, फुल वीक का डाइट प्लान है। तो आप इसके अकॉर्डिंग पूरा मंथ आप मैनेज कर सकते हैं कुछ चीज़ों को शफल करके। बहुत ही इजी और आपको अफोर्डेबल डाइट प्लान मिलेगा इस वीडियो में। टाइमिंग जो है सारे मील्स की वो मैं एंड ऑफ the video में वहाँ पे पुट कर दूँगी। बाकी सारे मील्स जो है आपको मंडे से लेकर संडे तक का पूरा आपको मैं मॉर्निंग टिल नाइट क्या खाना, कितनी क्वांटिटी में खाना है, वो सारी चीज़ें यहाँ पे मिलेगी। आपको ध्यान बस क्या रखना है, जो स्क्रीन पे लिखी है ना उसको एक बार देख लीजिए, पढ़ लीजिए कि एक्सरसाइज वर्कआउट डेली करना है, वॉक करना है, आपको डाइट प्रॉपर और हेल्दी लेना है, कैलोरी डेफिसिट रखना है। बट उसका मतलब ये नहीं कि हमने बर्गर खा लिया तो वो हमारे कम कैलोरीज में काउंट हो गए और हमने पूरा दिन कुछ नहीं खाया। हमें प्रोटीन इनटेक वाला हेल्दी डाइट प्लान लेना है, साथ ही साथ proper sleep, no stress, drink lot of water और हर मील टाइम पे पोर्शन कंट्रोल, ये सारी चीज़ें अगर आप ध्यान में रखेंगे ना तो ये डाइट प्लान डेफिनेटली आपके वेट को लूज़ करने में हेल्प करेगा और आप अपने टारगेट वेट तक ईजिली पहुंच जाएंगे with healthy lifestyle. So let's start with the diet plan. और पूरे वीक का डाइट प्लान है, इजी है, अफोर्डेबल है। और अगर आप और डिटेल में जानना चाहते हैं विथ रेसिपी तो आप मेरे इंडिविजुअल सारे वीडियोस देख सकते हैं। So let's start from Monday. तो पूरे दिन का जो मील है वो मैंने सिक्स पार्ट में डिवाइड किया है, प्लस टू ड्रिंक्स रहेंगे, मॉर्निंग और बेड टाइम ड्रिंक रहेगा। तो मॉर्निंग ड्रिंक में आप ले सकते हैं लेमन हनी वाटर, अगर आपको लेमन सूट नहीं होता तो एप्पल साइडर विनेगर ले सकते हैं। और आगे भी मैंने बहुत सारे ऑप्शंस दिए हैं, आप चाहे तो सेम ऑप्शन पूरे दिन, पूरे सातों दिन ले लीजिए या फिर डिफरेंट डिफरेंट। फिर है प्री वर्कआउट मील या पोस्ट वर्कआउट मील, उसमें आपको सोक्ड एलमंड पाँच लेने हैं और दो वॉलनट लेने हैं। ब्रेकफास्ट में आपको लेना है बेसन चीला, साथ में आप कोई भी टमाटर की धनिया की चटनी ले सकते हैं। मिड मॉर्निंग स्नैक में कोई भी सीजनल फ्रूट, जो सीज़न में जो भी मिलता है एक फ्रूट आप ले सकते हैं। फ्रूट लेने का बेस्ट टाइम है। लंच में आप ले सकते हैं एक चपाती, एक कटोरी दाल, भिंडी की सब्ज़ी या कोई भी वेजिटेबल जो आपके घर में अवेलेबल हो, और एक छोटी कटोरी कर्ड। इवनिंग स्नैक में आप ले सकते हैं कुकुम्बर और कैरेट या जो भी आपके पास वेजिटेबल अवेलेबल है उसका मस्त सा सैलड बनाइए और उसे ठंडा करके खा सकते हैं, समर्स में काफ़ी अच्छा लगता है। और डिनर में आप ले सकते हैं लौकी या जिसे दूधी बोलते हैं, लौकी टमाटर की ग्रेवी वाली सब्ज़ी बनाइए और बिल्कुल कम मसाले वाली। उसके साथ आप दो पीस ग्रिल्ड पनीर के ले सकते हैं। ग्रिल्ड पनीर बनाना बहुत इजी है, मैरिनेट करके रखिए और तवा में उसको ऐसे ही फ्राई करके आप उसके साथ ले सकते हैं। तो ये था आपका मंडे डे वन का मील।
Now coming on to the second day, that is Tuesday. तो मॉर्निंग की शुरुआत करेंगे हम मेथी सीड्स वाटर से। तो ये सोक किया गया मेथी सीड वाटर है, ओवरनाइट सोक किया था और सेम वाटर को हमको पी लेना है और मेथी को चबा के खा लेना है। ये बहुत अच्छा, अगर आपको थायराइड का प्रॉब्लम है, P C O D P C O S का प्रॉब्लम है तो उसमें भी बहुत हेल्प करता है क्योर करने में। प्री या पोस्ट वर्कआउट मील में आपको लेना है एक एप्पल। ब्रेकफास्ट में है काले चने सैलेड। तो अगर आपको इसकी रेसिपी देखनी है तो आप मेरे चैनल पर जाके देख सकते हैं, तो वहाँ पर आपको इसकी ड्रेसिंग विदाउट ड्रेसिंग दोनों आपको मिल जाएगी। मिड मॉर्निंग स्नैक में आपको लेना है बटर मिल्क, जिसको हम मसाला छाछ बोलते हैं, एक गिलास पी लेना है। समर्स का टाइम है तो ये हमारे बॉडी को ठंडक प्रोवाइड करेगा। लंच में आपको लेना है एक कटोरी राजमा और चार टेबलस्पून राइस, उसके साथ आप कर्ड सैलेड जो भी लेना चाहे वो। इवनिंग स्नैक में आपको लेना है खजूर, डेट्स, तीन खजूर आप खा सकते हैं, इससे आपकी स्वीट क्रेविंग भी ख़त्म हो जाएगी। डिनर में आपको लेना है मूंग दाल की खिचड़ी और कुछ उसमें पिकल्स ऐड कर सकते हैं या पापड़ ऐड कर सकते हैं। Now coming on to the third day, that is Wednesday. Wednesday का जो हमारा मॉर्निंग ड्रिंक रहेगा वो है जीरा वाटर। ये मैं आपको डिफरेंट डिफरेंट बता रही हूँ, लेकिन आप चाहे तो पूरे सातों दिन आप सेम वाटर भी पी सकते हैं या थोड़ा बहुत डिफरेंट चेंज करके पी सकते हैं, जो आपको सूट करता है वो ले सकते हैं। प्री और पोस्ट वर्कआउट मील में आपको लेना है एक बनाना, तो एक अगर बड़ा है तो हाफ और अगर छोटा है तो एक। ब्रेकफास्ट में लेना है वेजिटेबल पोहा, जो भी आप वेजिटेबल प्रेफर करते हैं वो पोहे में डालिए या फिर काले चने पोहे में डालिए और उससे खाइए। और एक कटोरी आपको देखना पोर्शन कंट्रोल, तो आप मेरा what I eat in a day वाला वीडियो देख सकते हो, उसमें मैं आपको पोर्शन कंट्रोल बताती हूँ। मिड मॉर्निंग स्नैक में आपको लेना है बटर मिल्क यानी फ्रूट्स। लंच में आपको लेना है लौकी चने दाल की सब्ज़ी, एक ज्वार रोटी और सैलेड। इवनिंग स्नैक में आप मसाला टी ले सकते हैं विदाउट शुगर या little jaggery with roasted peanut. Dinner में आपको लेना है मसाला ओट्स, जिसमें आप खूब सारी सब्ज़ी ऐड कर लीजिए, जिसमें खूब सारा विटामिन्स आपको मिले प्लस आपको प्रोटीन मिले। तो आते हैं अब बारी थर्सडे की, डे फोर की। तो जो मॉर्निंग ड्रिंक है उसमें हम पियेंगे स्मूदी। तो ये कैरेट, बीटरूट और आप चाहे तो इसमें कुकुम्बर ऐड कर सकते हैं, थोड़ा सा जिंजर ऐड कर सकते हो, तो उसका जूस निकाल के पीना है। और ये जो मॉर्निंग ड्रिंक है ये आप डेली ले सकते हैं, चाहे तो आप जो भी आप मॉर्निंग ड्रिंक प्रेफर करो उसके बाद इसको भी आप पी सकते हैं, ये आपके डाइजेशन के लिए काफ़ी अच्छा है। प्री और पोस्ट वर्कआउट मील में आपको लेना है सत्तू ड्रिंक, कैसे बनाना है उसका वीडियो आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगा। ब्रेकफास्ट में मूंग दाल का चीला विद पीनट चटनी लेना है। मिड मॉर्निंग स्नैक में आपको मैंगोज़ लेने हैं, क्योंकि मैंगो का सीज़न है, तो आप फोर स्लाइस, पूरा एक आम नहीं खाना है, हाफ आम खाना है, उसके फोर स्लाइस कर लीजिए, वो ले लीजिए। लंच में आपको लेना है पनीर भुर्जी, ओट्स की चपाती और कर्ड। इवनिंग स्नैक में आपको लेना है रोस्टेड मखाना। डिनर में आप ले सकते हैं वेजिटेबल और पनीर सौटे। कैसे बनाना है वो आप मेरे नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर देखेंगे, बहुत ही सिंपल है, फिलिंग भी है और प्रोटीन फुल भी है। तो ये था डे फोर का मील।
चलिए coming on to the day five, that is Friday. तो मॉर्निंग ड्रिंक पे मैंने यहाँ पे दिया है सौंफ, फेनल सीड्स जिसको बोलते हैं, उसका पानी। इसको भी आप रात भर सोक करके रख सकते हैं, सुबह उठ के थोड़ा सा बॉईल करिए, उसे ठंडा करके पी सकते हैं। प्री और पोस्ट वर्कआउट मील में आपको लेना है handful of chana and jaggery. This is one of the most powerful meal जो आप अगर हैवी वर्कआउट कर रहे हैं ना तो उसके बाद आप डेफिनेटली इससे लीजिए। और अगर आपको आयरन या एनीमिया है, खून की कमी है, तो आप इसे डेली खा सकते हैं। ब्रेकफास्ट में आपको लेना है mix fruit bowl with seeds. तो जो भी फ्रूट्स आपके पास पड़े उसे चॉप करिए, क्योंकि अभी समर्स में फ्रूट्स खाने में बहुत अच्छा लगता है। मिड मॉर्निंग स्नैक में आपको लेना है कोकोनट वाटर। इसमें इलेक्ट्रोलाइट होता है जो आपको पूरे दिन एनर्जाइज रखेगा और जो भी टॉक्सिन्स है वो आपकी बॉडी से रिमूव करेगा। लंच बहुत ही टेस्टी होने वाला है। ये है सोया कीमा पराठा विद कर्ड और सैलेड। इसकी रेसिपी भी जल्दी आएगी मेरे चैनल पे। इवनिंग स्नैक में आपको लेना है मुरमुरे भेल, जिसको बनाना बहुत ईजी है। और डिनर में आपको लेना है कढ़ी, राइस और रोस्टेड पापड़। चलिए देखते देखते वीकेंड भी आ गया, day six that is Saturday. तो इसमें आपको मॉर्निंग ड्रिंक में लेना है सिनेमन वाटर। सिनेमन को पानी में डाल के थोड़ा सा बॉईल कर लीजिए या फिर पाउडर बना के रखिए तो पा, गर्म पानी में आप उसको डाल के पी सकते हैं। ये थायराइड पी सी ओ डी के लिए बहुत ही अच्छा उपाय है क्योर करने के लिए। प्री वर्कआउट पोस्ट वर्कआउट में आपको लेना है सोक्ड रेजिन इन कर्ड, मतलब रात में आप थोड़ा सा एक कटोरी कर्ड लीजिए, उसमें दस किशमिश डाल दीजिए और रख दीजिए और सुबह उसको लीजिए। ये आपके हार्मोन्स को बैलेंस करने में बहुत हेल्प करेगा। ब्रेकफास्ट में लेना है पनीर सैंडविचेस, इसमें दो स्लाइस ब्रेड ही लेना, वो भी मल्टीग्रेन। मिड मॉर्निंग स्नैक में आपको लेना है एक कटोरी या एक कप वाटरमेलन, इसमें आप कुछ सीड्स वगैरह डाल के खा सकते हैं। लंच में आपको लेना है वेजिटेबल पुलाव विद रायता, रायता बूंदी का नहीं वेजिटेबल का होना चाहिए। इवनिंग स्नैक में आप नींबू पानी ले सकते हो, उसमें हनी ऐड करिएगा, शुगर नहीं। और डिनर में आप लीजिए छोले या चने के कबाब विथ ग्रीन चटनी, इसकी रेसिपी भी आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगी। तो बहुत ही टेस्टी सा डिनर हो जाएगा और इसी के साथ हमारा ख़त्म होता है डे सिक्स। नेक्स्ट बारी आती है day seven, that is last day, Sunday. तो इसका जो मॉर्निंग ड्रिंक रहेगा वो लेमन वेट लॉस पाउडर को यूज़ करके आप बना सकते हैं। इसमें थोड़ा हनी भी ऐड कर सकते हैं। वेट लॉस पाउडर की जो रेसिपी है वो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है, तो आप वहाँ पे जाके देख सकते हैं। प्री या पोस्ट वर्कआउट मील में आपको लेना है half apple with peanut butter. Peanut butter नहीं है तो कुछ रोस्टेड बटर के साथ आप एक एप्पल ले सकते हैं, क्योंकि संडे को जनरली छुट्टी होती है तो आप अच्छा वर्कआउट उस दिन कर सकते हैं। तो अगर आप अच्छा वर्कआउट करेंगे तो आपको इंस्टेंट एनर्जी के लिए कुछ इस तरीके के मील्स लेने पड़ेंगे। Then breakfast में आप ले सकते हैं स्प्राउट चाट, उसके साथ एक फ्रूट आप ले सकते हैं। स्प्राउट चाट बनाना बहुत ईजी है, मेरे चैनल पर इसकी रेसिपी आप देख सकते हैं। मिड मॉर्निंग स्नैक में आप ले सकते हैं सत्तू ड्रिंक। तो सत्तू ड्रिंक कैसे बनाना है, पानी में दो चम्मच सत्तू घोला, थोड़ा सा ब्लैक सॉल्ट और काली मिर्च डाल सकते हैं, धनिया डाल सकते हैं और पी सकते हैं।
लंच में आप ले सकते हैं इडली, सांभर और चटनी। तो इडली की जो क्वांटिटी है वो आप तीन रख सकते हैं मीडियम साइज़ के, और खूब सारा सांभर ले लीजिए। सांभर में खूब सारी सब्जियां ऐड कर लीजिए और पीनट की चटनी आप तीन चार चम्मच ले सकते हैं। उसके बाद इवनिंग स्नैक में आप ले सकते हैं रोस्टेड मसाला पापड़। तो मसाला बना लीजिए, पापड़ को रोस्ट करके उसमें डाल के खाइए, बहुत टेस्टी लगता है, फीलिंग भी होता है। डिनर आपको बहुत ही सिंपल रखना है। आपको रखना है मूंग दाल, एक कटोरी भर के मूंग दाल, उसे आप थोड़ा सा प्याज टमाटर के साथ टेम्परिंग बघार लीजिए और चाहे तो उसके साथ आप थोड़े से ग्रिल पनीर ले सकते हैं या सोया चंक्स जो है सौटे ले सकते हैं या सौटे वेजिटेबल्स आप भी ले सकते हैं। तो इस तरीके से रहेगा हमारा डे सेवन का होल मील। चलिए अब बात कर लेते हैं मील टाइमिंग की, जो आप मेरे से हर वीडियो में पूछते हैं। तो मील टाइमिंग कुछ इस तरीके से है, जो आपका मॉर्निंग ड्रिंक है या प्री या पोस्ट वर्कआउट है वो आपके उठने के ऊपर डिपेंड करता है आप कितने बजे उठते हैं। लेकिन जो एक स्टैंडर्ड टाइमिंग है ब्रेकफास्ट का वो है eight thirty to nine thirty A M, mid morning ग्यारह से साढ़े ग्यारह बजे के बीच, लंच आप एक से दो बजे के बीच लीजिए, इवनिंग स्नैक साढ़े चार से साढ़े पाँच बजे के बीच और डिनर आप साढ़े सात से साढ़े आठ बजे के बीच हर हालत में फिनिश कर लीजिए। अगर हम बेड टाइम ड्रिंक की बात करें तो इधर मैं आपको कुछ ऑप्शंस देना चाहूँगी। जैसे सबसे पहला है कैमोमाइल टी। तो कैमोमाइल टी के टी बैग्स मिलते हैं, ये फ्लावर होता है, इसको सुखा के इसका टी बनाया जाता है। सेकंड is अजवाइन वाटर, ये आपके गट्स डाइजेशन के लिए काफ़ी अच्छा है। अगर आपको मिल्क सूट होता है तो आप टर्मरिक गोल्डन मिल्क ले सकते हैं। तो this is all about today's video. तो I hope आपको पसंद आया होगा और आपके लिए काफ़ी यूज़फुल होने वाला है। और इसी तरीके के मील प्लान और डाइट प्लान्स मैं आपके लिए लेकर आऊँगी ताकि आपकी जो वेट लॉस की जर्नी है वो और भी इंटरेस्टिंग हो सके। और सबसे बेस्ट चीज़ और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि कंसिस्टेंट होना बहुत ज़रूरी है। अगर आप अपने लाइफ में कंसिस्टेंसी रखेंगे ना तो रिज़ल्ट आपको ज़रूर डेफिनेटली मिलेगा और टाइम पे मिलेगा। सो, इसी नोट के साथ आज की इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप लोग अपनी वेट लॉस की जर्नी जारी रखिए। प्लीज़ कमेंट करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करिएगा। Bye, love you all, take care.